हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक टुक्लियर कंसेप्ट क्लासेस और हम यहां पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चिन नुबर 16 से लेकर के 19 तक के क्वेश्चिनों को सॉल्व करने वाले हैं ठीक है ना आईसेसी मैथेमेटिक्स क्लासेस टेंड चैप्टर फाइब क्वेश्चिन का एकसरसाइस 5.2 को हम सॉल्व कर रहे थे ठीक है और यह उसमें मैंने 15 तक के सारी क्वेश्चिन का वीडियो बना कर दिया है इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चिन नुबर 16 से B upon Bx-1 is equal to A plus B मैंने कहा था जब भी ऐसा क्वेश्चिन दिया रहेगा आपको करना क्या ध्यान दो इसमें आप B को ट्रांसफर करोगे यहां और A को ट्रांसफर करोगे यहां ठीक है ना ऐसा इसलिए ताकि हमें कुछ कॉमन बने मैं दिखाता हूं आपको देखो इन दोनों AX-1-B ठीक है फिर यह प्लस वाल लिखता हूं BX B by BX-1-A equal to 0 यह इधर आएगा तो minus B हो जाएगा यह A इधर आएगा तो minus A हो जाएगा A को यहां रखा हूं B को यहां रखा हूं बाकि solve करना स्टाट करता हूं आप इसके निचे क्या करूंगा 1 मानूंगा और cross multiply ठीक है ना इस तरीके से तो 1 into A A minus B in bracket AX-1 ठीक है divided by this into this यानि यह ठीक है गुड़े 1 तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा AX-1 ठीक है ना अच्छ divided by BX-1 हो जाएगा equal to 0 अब क्या करते हैं जरहे इसको देख लेते हैं क्या बन रहा है मारे पस तो अंदर भिशते हैं B जाके इससे multiply होगा B जाके इससे multiply होगा और यह जाके इससे तो करो भई देखो यह A लिख दिया ठीक है A minus B into AX A BX minus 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 plus B into 1 B divided by AX-1 ठीक है और यहाँ बचेगा plus ठीक है B लिख देंगे minus minus A into BX A BX minus minus plus यह A divided by BX-1 सुन्या रहा है ना ठीक है अच्छ अब देखिए आप ध्यान से यह लिखा हुए plus में A plus में B और minus में A BX यहाँ भी लिखा हुए plus में A plus में B minus में A BX मतले भी दोनों चीए सेम है मैं जरा इसको आरेंज करके दिखाता हूँ A BX plus B divided by AX minus 1 मैंने ऐसे लिख लिख लिया फिर इसको भी जरा आरेंज करता हूँ तो A को पहले लिखता हूँ फिर B को फिर minus वाले को लिखता हूँ minus A BX फिर plus B को लिख लिख लिखता हूँ divided by BX minus 1 minus A BX plus B एक ब्रैकेट में अंदर एक बड़ा ब्रैकेट बनेगा जहां पर बचेगा 1 upon AX minus 1 एक जगा और यहां बचेगा 1 upon BX minus 1 is equal to 0 ज़र देखो द्यान से अब क्या होगा अब इसके बाद से एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे यह minus A BX plus B equal to 0 और एक जगा कर देता हूँ 1 upon AX minus 1 plus 1 upon BX minus 1 ठीक है is equal to 0 को देखत अब इसको solve करेंगे इसको भी solve करने ही होगा है तो देखे क्या करूंगा इस A BX को उधर बेज़ देता हूँ तो यहां हो जाएगा A plus B is equal to यह उधर जाएगा तो माइनस से उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा A BX अब A B को इदर बेज़ दो तो क्या हो जाएगा A plus B by A B is equal to X देखे X की value निकल क्या एक यह हो गया पहला answer मार लिए ठीक है अब चली इसको solve करते हैं यहां से X की value निकालते हैं तो इसको मैं यहां solve कर देता हूँ ठीक है तो यह लिखा हुआ है 1 upon 1 मै इसको यही क्रोस multiply करना start कर दूना ठीक है तो यह इधर multiply हो जाएगा यह इधर और दोनों multiply हो के यही रूपी जाएगा तो यह हो जाएगा 1 in bracket BX minus 1 plus 1 in bracket AX minus 1 whole divided by AX minus 1 एक bracket में दूसरी bracket में BX minus 1 equal to 0 बलो भाई अब देखो यह जाके उधर multiply हो जाएगा तो पूरा खतम हो जा 1 into BX BX minus 1 into minus 1 minus ठीक है फिर यह जाके इससे multiply हो जाएगा AX और यह जाके इससे multiply हो जाएगा तो यह ठीक है equal to 0 यह पूरा इधर जाके multiply हो जाएगा खतम हो जाएगा उसको मैं हटा जाता हूँ ठीक है अब यह ही बचेगा अब देखो minus 1 minus 1 minus 2 हो जाएगा तो मैं इसको लिख लेता हूँ bx plus ax minus 2 equal to 0 ठीक है ना देखो तो bx मैंने यहां लिखा ax यहां लिखा minus 1 minus 1 minus 2 हो गया यहां लिख देखा minus 2 को उधर बेद देता हूँ और इसमें से x common निका लेता हूँ x बाहर हो जाएगा तो यहां बचेगा a plus b और यह 2 उधर जाएगा तो हो जाएगा plus 2 ठीक है अब क्या करता हूँ a b को उधर बेद देता हूँ तो x equal to क्या हो जाएगा 2 by a plus b तो देखो यहां एक x की value आ गया quadratic equation है ना तो इस condition में होता है x की 2 values मिलेंगी एक यहां मिलेगा और एक यहां मिलेगा ठीक है चली यह हो गया equation sorry question number first ठीक है ना 16 का first इस तरीके से हम question number 16 के first को solve करेंगे चली आके बढ़ते हैं next question оло 16 second ठीक है हटा दिया जा इसको चली तो इसको आटाते हैं लते हैं next question question number 16 second इसमें 16 number second में क्या दिया हुआ है ठीक है question number 16 में दिया हुआ है कि 1 upon 16 second 1 upon 2a plus b plus 2x is equal to 1 upon 2a plus 1 upon b plus 1 upon 2x यही दिया हुआ ना अब हम लोग क्या करेंगे देखे इस condition में होता है किया ना x वाले को बस इधर बेदे देते बाग कि सब जहाँ है वही रहा ने देते मैंने example में आपको most important example जो मैं बताया हूँ उसमें आप जाके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा इस x वाले टर्म को बस इधर transfer कर देंगे left hand side बाग की दोनों टर्म को उधर आन देते हैं तो देखिए हो जाएगा 1 upon 2a plus b plus 2x minus 1 upon 2x अभी समझ में आ जागा ठीक है यह minus हो जाएगा यह bracket में जाके लग जाएगा 2a plus b plus 2x और whole divided by में इन दोनों का multiplication 2x in bracket 2a plus b plus 2x bracket close is equal to इसमें भी cross multiply करिये तो यह हो जाएगा b plus यह 2a divided by 2ab यह दोनों का multiplication ठीक है चले अब उपर minus sign को अंदर भेज़े तो क्या हो जाएगा 2x minus 2a minus b minus 2x divided by 2x in bracket 2a plus b plus 2x ठीक है बोले स्वम्यार न अब क्या करेंगे is equal to यह हो जाएगा इसको ऐसे भी लिख सकते है 2a plus b कोई दिक्कत तो है नहीं 2ab अब देखो यह 2x यह 2x कट जाएगा यह minus b और minus 2a में से यह minus को common निकाल लेते हैं तो minus बाहर हो जाएगा तो यहां बचेगा 2a plus b divided by 2x in bracket ठीक है ना 2a plus b plus 2x ठीक है इस तरीके से और यहां क्या बच जाएगा 2a plus b divided by 2ab अब देखो अब देखो समझ में आएगा बई क्यों ऐसे क्या था देखो 2a plus b इधर भी है और 2ab equal to right hand side भी है अब यह अगर इधर जाएगा तो divided by में आएगा यह और यह कट जाएगा बास समझा रहा है तो यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा यहां minus और यहां कुछ नहीं तो 1 बचेगा minus 1 upon यह बचेगा 2 multiply कर दूना अंदर ठीक है मैं इसको multiply कर देता हूँ तो कितना हो जाएगा 2x into 2a 4ax plus 2x into b 2bx 2 into 2x into 2x 4x square ठीक है समझा रहा है ना क्या हो रहा है चली अब इसके बास से क्या करेंगे लोग इसको is equal to 1 upon 2ab अब क्या करेंगे इसको इधर multiply कर देंगे और इस पूरे term को इधर ठीक है अब हमें करना क्या है यहां पर quadratic equation बनाना है तो आप देखो यह 4x square फिर इसमें से अगर x बाहर निकाल लेंगे तो यह x वाला term यानि b जहां होता है bx वो बन जाएगा और यह c बन जाएगा हमेर लिए तो देखो मैं बनाक दिखाता हूँ इसको उधर भेज़ दो तो यहां बचेगा 0 equal to 4x square को पहले लिख लेता हूँ फिर इन दोनों में से x common निकालूँगा तो क्या बचेगा ब्रेकेट के अंदर बचेगा 4a plus 2b और x बाहर हो जाएगा इसे ठीक है ना इसको उधर भेजाओं तो क्या हो गया प्लस 2ab अब ध्यान से देखो इकोल टू के 0 इधर 0 लगा सकता हूँ यह 0 इकोल टू इधर भी लगा सकता हूँ कोई दिखकत है ना इकोल टू 0 अब मैं कहा रहा हूँ देखो a x square प्लस यह b x प्लस c इकोल टू 0 आ गया अब इसके बास क्या करना है बीच वाल टर्म को दो पार्ट में तोड़ना है मैंने कहा जब भी हमें यह यह प्लस दिखे का करेंगे क्या यही टर्म तोड़ देंगे बस यह हमार लिए main पार्ट होता है 4 a x into 2 b x वही हमारा टूट के आएगा ठेके ना इसको solve करेंगे तो आप देख लिजे देखे यह क्या करते है a into c करते है न तो a के दिया हुआ है 4 और c क्या दिया हुआ है 2 a b इसको multiply करें कितना आएगा 8 a b 8 a b को क्या करेंगे आप तोड़ेंगे 4 a b में प्लस 4 a में और 2 b म आ जाएगा बास में रहा है यही चीज़े दी रहती है वही हमें तोड़ना रहता है तो चलिए देखे 4 x square प्लस 4 a x प्लस 2 b x प्लस 2 a b equal to 0 इसमें कुछ common इसमें कुछ common तो यहां से तो दिख रहा है 4 x 4 x तो 4 x मैंने बाहर निकाल लिया चलो 4 x बाहर हो गया तो क्या बचे सिर्फ a बचेगा उसमिगा दहा है तो यहां से सरी अभिं ऊब्लब सही जा रहे है ठीक है हम क्या करते हैं इसको बाहर निकाल लेते हैं चलो बहुन के बाहर हो जाएगगा तो 4x plus 2b, 4x plus 2b बचेगा, equal to 0, अब एक बार इसको 0, एक बार इसको 0, x plus a equal to 0, ठीक है न, 4x plus 2b equal to 0, अब देखो इसको 0 कर रहा है, a को उधर बेज़ेंगे, तो x equal to क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा, x equal to minus a, समझना रहा है, इस तरीके से 2b को उधर बेज़ दो, तो 4x equal to क् minus 2b by 4, यह 2 से 2 कट जाएगा, काट लेज़े तो क्या बचेगा, x equal to minus b by 2, समझा रहा है, इस तरीके से आसानी से question की value को find out किया जा सकता है, ठीक है, एक तो x की value आएगी minus है, और दूसरा क्या आएगा, minus b by 2, दियो हो गया question number 16 second, ठीक है, आगे बढ़ा जाए, लेते है question number 17, question number 17 में दिया हुआ है, 17 में, 1 upon x plus 6, ठीक है न, 1 upon x plus 6, plus 1 upon x minus 10, is equal to 3 upon x minus 4, समझा रहा है, आप देखो directly है करना है, क्या, cross multiply कर देना है, ठीक है न, क्या जाए, चलिए, यह जाकर के, इधर multiply हो जाएगा, और यह जाकर के इस से, तो यह हो जाएगा, x minus 10, प्लस यह जाएगा, x plus 6, यहां बन रहेगा, यहां बन रहेगा divided by में हो जाएगा x plus 6 एक bracket में दूसरी bracket में x minus 10 और यहां रहेगा 3 by x minus 4 ठीक है अब यह 1 अंदर जाके multiply होगा तो x हो जाएगा minus 1 अंदर जाके minus 10 से multiply हो तो minus 10 हो जाएगा इसी तरीके से यहां भी हो जाएगा x plus 6 divided by इनको multiply करिये तो x into x x square x into minus 10 minus 10 x 6 into x plus 6 x 6 into minus 10 minus 60 is equal to 3 by x minus 4 अब क्या करेंगे इसको इधर बेस के multiply कर देंगे इसको इधर बेस के multiply कर देंगे is equal to 3 in bracket यहां जड़ा solve करिये तो क्या बचेगा x square minus 10 x plus 6 x minus 10 x में से plus 6 x जाएगा तो minus 4 x और बचेगा ठीक है और यह minus 60 बचेगा ठीक है ना अब चलिए इसको अंदर multiply कर दिये x into 2 देखिए यह x इससे multiply होगा फिर यह x इससे फिर यह minus 4 इससे फिर यह minus 4 इससे इसी तरीके से ठीक है ना x into 2 x 2 x square x into minus 4 minus 4 x minus 4 x minus 4 into 2 x minus 8 x minus into minus plus 4 into 4 16 is equal to अब 3 को सब में multiply करिए 3 into x square 3 x square minus 3 4 जा 12 x 3 6 जा 18 यह हो जाएगा 118 अब क्या करते हैं इन सभी values को उधर transfer कर लो तो क्या हो जाएगा 3 x square minus 2 x square यह देखिए इदर जाएके minus हो जाएगा similar term में से minus होंगे सब अब देखिए इसको जारा solve करके उधर बेजूँगा तो पहले तो इसको लिख लेता हूँ minus 12 x पहले स्था और यह देखिए कितना हो जाएगा minus 12 x उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा plus 12 x ठीक है ना अच्छा minus 180 इदर पहले स्था यह उधर जाएगा minus 16 हो जाएगा equal to 0 अब भाई 0 इधर लिखे हैं चलिए यहाँ हो जाएगा x square यह minus 12 से plus 12 निकल पड़ेगा यहाँ minus करेंगे तो कितना आ जाएगा तो 10 में से 6 जाएगा तो 4 यहाँ बचेगा 7 7 में से जाएगा तो 5 और यहाँ कितना बचेगा यह हो जाएगा 0 ठीक है अब यहाँ से value अगर निकाला जाएगा तो क्या जाएगा 14 14 जा 160 कुछ गरपर हो रहा है क्या अच्छा स्वारी यह दोनों minus है ना मैं यहाँ गरपर कर रहा हूं यह दोनों minus है देखें यह minus में भी यह मत तो क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा 606819 और यह हो जाएगा 1 is equal to 0 ठीक है अब क्या करेंगे इसको उधर बेज़ देते हैं तो यह हो जाएगा x square is equal to 196 x square को उधर बेज़ देज़े तो root में कर देगा उसको तो root में हो जाएगा 196 और हमने बताए कि x जब भी यह root से बाहर निकलता है तो इसकी दो बेल निकलती है एक plus और minus में 196 किसका होता है इसको है root 14 का तो इसके दो answer कौन-कौन से होंगे x is equal to plus 14 and x equal to minus 14 यह होगा question number 17 ठीक है चले अब लेते हैं next question question number 18 question number 18 18 first अच्छा दो पार्ट में दिया हुआ है 3x plus 4 root में equal to x हमने कहा था देखिए example most important example में भी ऐसे questions मैंने बता था square root दिया है तो क्या करेंगे squaring both the side कर देंगे तो लिख लेते हैं squaring squaring both the side ठीक है चले squaring कर देते हैं तो यहां क्या हो जाएगा 3x plus 4 root में है इधर square हो जाएगा और इधर भी square square से root कट जाएगा तो यह क्या बचेगा 3x plus 4 is equal to x square हो जाएगा न चले अब क्या करते हैं इन सब को उधर देखो 1 into 4 करेंगे तो 4 हो जाएगा और यहां माइनस हमको यह माइनस चीन तो माइनस 4 और प्लस 1 में तोड़ लेता हूँ देखो क्योँ माइनस 4 में से plus 1 जाएगा तो माइनस 3 बचेगा और minus 1 into 4 करेंगे तो minus 4 हो जाएगा तो चली यह हो जाएगा x square minus 4 x plus x minus 4 equal to 0 ज़े अब क्या करेंगे इसमें कुछ common इसमें कुछ common यहां से x common निकालेंगे तो बचेगा x minus 4 यहां से कुछ common नहीं दिख रहा है क्योंकि x-4 चाहिए और x-4 है भी तो क्या ले लते हैं बस 1 यह हो जाएगा x-4 equal to 0 इसमें से भी 1 इसमें से भी 1 तो इस तरह हो जाएगा चलिए आप देखें दोनों से मारा ना मतलब सही जा रहा है x-4 एक जगा हो जाएगा यह x-1 एक जगा हो जाएगा ठीक है equal to 0 अब क्या करेंगे x-4 को एक बार 0 एक बार x-1 को 0 यह हो जाएगा x equal to 4 ठीक है और यह 1 को उधर भेजेंगे तो x equal to minus 1 होगा answer इस तरीके से question number 18 के first को solve करेंगे ठीक है इस तरीके से क्या है अच्छा एक चाहिए और मैंने बता था कि जब हम लोगी squaring करते हैं तो क्या होता है जो values आती है वह हमाले है सही नहीं होती है मनलब कि यह जो roots आते है यह x का root तो आया लेकिन इस equation के लिए root नहीं होता है तो क्या करना पड़ता है यह values में रख करके check करते हैं किस value के लिए satisfy कर रहा है तो चलिए हैं यह चेक कर लेते हैं क्या दिया हुआ है root 3x plus 4 is equal to x तो x थे जगा पर मैं पहले 4 रखता हूँ ठीक है न 4x equal to 4 यहां रखो भई तो यह हो जाएगा 3 4 जा 3 into 4 plus 4 is equal to 4 यह हो जाएगा 3 4 जा 12 plus 4 is equal to 4 यह कितना हो जाएगा root में 16 is equal to 4 हाँ लगबग आ रहा है 16 4 is equal to 4 आ तो ठीक है ठीक है न यह सही है हमार लिए next यह check कर ले जारा तो चलिए रखते हैं root में minus 1 होगा तो नहीं आएगा यानि हमाली root जो होगा यह सिर्फ x equal to 4 होगा क्योंकि यह minus 1 रखेंगे तो minus में root आएगा तो गड़बड हो जाएगा हमाले value देख लीजे 3 into minus 1 plus 4 is equal to minus 1 ठीक है न यहीं न होगा x के जगा पर minus 1 यहां भी minus 1 तक लिया यह क्या हो जाएगा minus 3 plus 1 is equal to minus 1 अब क्या होगा यहां से बाहर निकालेंगे यह हो जाएगा 4 है sorry यह 4 है यह हो जाएगा हाँ आ तो जाएगा यहां से लेकिन root में है तो plus minus 1 आ जाएगा तो हम क्या करते हैं, माइनस वाली value को छोड़ देते हैं, यानि हमार लिए यह answer सेब सही होगा, ठीक है, चले, आगे बड़ते हैं, next question के तरफ, question number 18 का second, 18 second, 18 second में क्या दिया हुआ है, देखे, root me, x in bracket, x minus 7 bracket close is equal to 3 root 2, ठीक है, squaring both the side फिर से करेंगे, ठीक है न, squaring both the side, चले, squaring करेंगे तो क्या हो जाएगा, root में x in bracket, x minus 7 bracket close, 3 root 2, squaring इधर, इधर भी, तो यह square से root कट जाएगा, यह हो जाएगा, x in bracket, x minus 7, और यहा हो जाएगा, यह square 3 पर जाएगा, यह square 2 पर जाएगा, तो 3 पर जाएगा, तो 9 कट जाएगा, और 2 पर जाएगा, तो square root के लिए कट जाएगा, तो into 2 बचेगा, यह जाएगा, x अंदर multiply करिया, x square minus 7 x is equal to 9 to 18, 18 को जाएगा बुला लीजे, x square minus 7 x minus 18 equal to 0, क्या करेंगे, first a into c, a यहाँ पर है, c यहाँ पर है, तो minus 18 होगा, 1 into minus 18, minus 18, 18 को break करेंगे, कितना हो जाएगा, 9 और 2 times, यह 2 बचेगा, 9, ठीक है न, और यहाँ 3, 3, 3, 1, यह 3, 3 जा 9 ले लेंगे, और यह 2 ले लेंगे, 9 में से 2 जाएगे, तो 7 भी आ जाएगा, चले, आप क्या करेंगे, इसमें सकुछ common, इसमें सकुछ common, यहाँ से x common होगा, तो बचेगा, x minus 9, यहाँ से 2 common निकालेंगे, तो बचेगा, x minus 9, आपको दिख रहा है, x plus 2 equal to 0, तो x equal to 9 हो जाएगा, और यहाँ x equal to क्या हो जाएगा, minus 2, तो यह हो गया, वैलू, अच्छा, फिर क्या करेंगे, चोकि हमने square किया है, तो जो values आई है, वो root तो आई है, actually, इस quadratic equation के लिए, लेकिन हमें इसकी ले वैलू चाहिए, तो क्या करेंगे, वैलू रखेंगे, चेक करेंगे, चलिए, 9 रखते हैं सबसे पहले, तो यह हो जाएगा, root में, 9 in bracket, 9 minus 2 is equal to 3 root 2, तो यह हो जाएगा, 9 minus 2, 7, 7, 9 जा 63, 63 is equal to 3 root 2, तो 3, 3, 9, 9, 2, यह हो जाएगा, 18, देखेंगे, यह वैलू तो नहीं आपाएगे बरहाबर, ठीक है, तो क्या करेंगे, minus 2 रखेंगे, minus 2 रखेंगे, minus 2 रखेंगे, चेक कर लेते हैं एक बार, तो minus 2 रखेंगे, तो क्या हो जाएगा, root में, minus 2 in bracket, और minus 2 minus 2, ठीक है, यह हो जाएगा, हमारे पास, root में, minus 3 root, 3 root 2, ठीक है, इसको solve करेंगे, तो क्या आजाएगा, हमारे पास, minus 2 minus 2 minus 4, minus 4 into 2 minus minus, minus कट जाएगा, यह हो जाएगा, 8, 8 equal to, 2 to 4, 4 to 8, 3 root 2 चाहिए, तो देखेंगे, 3 to 6, 6, नहीं आपारे बेल्यूस, ठीक है, हम 9 रख रहे थे, यहाँ पर, तो 9 शीदो कि, square इसमें तो करना पड़ा है, square इंग कर सकते हैं, लोग, तो 9 value यहां रखेंगे, तो 9 minus 2, ठीक है, 7, 7, 9, जा 63, 63 हो जाएगा, क्या, मैं देख लेता हूँ, हो जारा है, एक बार, 3 time में, 2, 1, 3 time में, 7, 7 time में, नहीं, 3 root 7 आएगा, यह नहीं रपाएगा, ठीक है, और क्या करते हैं, एक बार, minus 2, के चेक कर लेते हैं, ठीक है, minus 2 एक खेंगे, तो क्या आजाएगा, minus 2, in bracket, minus 2, 2 यहाँ हो जाएगा, और यह, minus 2 तो पहले से, ओ, स्वारी, यहाँ, minus 7 है, यहाँ, मैं गरबड कर रहा था, यहाँ, 7 है, ठीक है, यहाँ, गरबड हो रही है, क्या करेंगे, यहाँ, minus 7 है, तो यह हो जाएगा, 7, 9 into 2 equal to 3 root 2, तो यहाँ, देको, 9 to 18, 18, 18 में root आ रहा है, 3 root 2, हाँ, आप सही है, ठीक है, ठीक है, फिरी गलती हो रही थी, यह हो जाएगा, अब इसको लिख रहते हैं, 3 root 2, 3 root 2, बराबर आ रहा है, इसका मतलब कि, यह जो है, यह इसके लिए true है, ठीक है, फिर इस तरीके से, माइनस 9, माइनस 9 into 2, प्लस 18, 18 is equal to 3 root 2, इसका मतलब दोनों परी सही आ रहा है, तो यह दोनों values क्या हो जाएंगे, इसके लिए, सही हो जाएंगे, ठीक है ना, यह दोनों values सही हो जाएंगे, चलिए, इस तरीके से question को solve कर देते हैं, आगे बढ़ा जाएं, सोर में आ रहा है, मिटा दिया जाएं, चलिए, देखें, आब इसके पास से आता है question number 19, question number 19 में क्या दिया हुआ है, use the substitution, देखें, ऐसा question में मैंने आपको बता रखा, पिछली वीडियो में, important वाले में, ठीक है ना, तो use the substitution y is equal to 3x plus 1 to solve for 5 in bracket x plus 3, 3x plus 1 का whole square plus 6 in bracket 3x plus 1 minus 8 equal to 0, तो क्या आखा जा रहा है कि जहाँ जहाँ 3x plus 1 दिया है, वहाँ पर value क्या substitute कर देंगे, y, ठीक है, चलिए, लिख लेता हूँ, 19 question, क्या दिया हुआ हुआ है, 5 put, putting, प्याइज is equal to 3x plus 1, चलो, यह हो जाएगा 5 in bracket 3x plus 1 का whole square plus 6 in bracket 3x plus 1 minus 8 equal to 0, यहाँ पर y रख देता हूँ, यह हो जाएगा 5y square plus 6y minus 8 equal to 0, तो y के respect में यह quadratic equation में है, अगर y के respect में quadratic equation में है, तो क्या करते हैं, ठीक है, इसको solve कर लेते हैं, तो a into c करेंगे ना, चलो, मैं यहाँ कर लेता हूँ, a into c, a क्या है, 5c क्या है, minus 8, कितना हो जाएगा, minus 40, 40 को सिर्फ break करते हैं, दो पाट में तो क्या हो जाएगा, हमारे लिए, 2 bar में 20, 2 bar में 10, 2 bar में 5 और 5 times में 1, 5, 2 जा 10 और 4, ले सकते हैं क्या हाँ, 10, 10 और 4, 10 में से 4 जाएगा, तो 6 आ जाएगा, और 10 फोर जा, 40, तो एक काम करते हैं, इसको plus, इसको minus, क्योंकि हमें 6 प्लस में चाहिए, तो 5y square plus 10y minus 4y minus 8 equal to 0, इसमें इसकुछ common, इसमें इसकुछ common, 5y यहाँ से बाहर हो जाएगा, तो बचेगा y minus y plus 2, और यहाँ से minus 4 common निकाल लेता हूँ, तो यहाँ बचेगा y minus 2 equal to 0, सबन्यारा, देखें, दुनों जगा से मारा रहा न, अच्छा, यहाँ से तो minus बाहर चला गया, तो यहाँ क्या बचेगा, प्लस, ठीक है न, अब सही है, तो क्या करेंगे, इसको common ले लेते हैं y plus 2 को, तो क्या बच जाएगा, 5y, 5y minus 4 equal to 0, ठीक है, अब क्या करते हैं, इसके बाद से इसको 0, इसको 0, तो y plus 2 equal to 0, और 5y minus 4 equal to 0, तो यह हो जाएगा y equal to minus 2, और यहाँ हो जाएगा y equal to 4y, आगे 2 values, अब हमें y की value ने चाहिए, हमें x की value चाहिए, तो क्या करेंगे, एक बार यह value यहाँ रखके, इसको solve करके x की value निकालेंगे, और फिर यह value यहाँ y के पास रखके solve करके निकालेंगे, चली, लिख लेता हूँ, for y equal to minus 2, तो यह value यहाँ रखता हूँ, तो minus 2 is equal to 3x plus 1, 1 को इधर बेजो, तो minus 2 पहले स्था, और यह 1 इधर आगा, तो minus 1 is equal to 3x हो जाएगा, ठीक है ना, अब क्या करता हूँ, minus 2 minus 1, minus 3, और यह 3 इधर आखे divided by मो जाएगा, तो x, यह कट जाएगा minus 1 time में, minus 1 is equal to x, यह next की value क्या आजाएगी, minus 1, इस तरीके से जरा यहाँ करलो, लिख लेता हूँ, for y is equal to 4 by 5, तो यहाँ हो जाएगा, 4 by 5 is equal to, यहाँ पर, ठीक है ना, यह y, लिखाए ना मैंने, y is equal to, तो यह हो जाएगा 3x plus 1, 1 को इधर भेजो, तो क्या हो जाएगा, 4 by 5 minus 1 is equal to 3x, यहाँ रखके cross multiply करूँगा, तो 4 minus 5 by 5, समझा रहाँ ना, यह 5 हो जाएगा, यह 4 हो जाएगा, नीचे 5 बच जाएगा, equal to 3x, 3 को इधर भेज के डिवाइट कर दो, तो 4 में से minus 5 जाएगा, तो minus 1 by 5, और यह 3 आएगा, इधर divider by में हो जाएगा, x, यानी x की value क्या आजाएगी, minus 1 upon 15, तो x की value क्या आजाएगी, minus 1 upon 15, समझा रहा है, इस तरीके से question को आसानी से solve क्या जा सकता है, तो यह हो गया question number 19, अब इसके बास से 4 questions और बचे होएगा, 20, 21, 22, 23, इन question को हम बताएगे next video में, ठीक है न, पचलिए मिलते हैं next video में, पचलिए मिलते हैं next video में,